नमस्कार, आप लोग देख रहे हो कि किस तरह से आम आदमी पार्टी के पीछे पड़ गए है ये लोग, एक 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 हमारे निताओं को जेल में डालते जा रहे हैं, इन्होंने मेर को जेल में डाल दिया, मनी सिसोधिया को जेल में डाल दिया, सतिंदर जैन क को जेल में डाल दिया, आज मेरे पी-ए को जेल में डाल दिया, अब ये कह रहे हैं, रागफ चड़ा भी अभी लंडन से लोटे हैं, कह रहे हैं, रागफ चड़ा को भी जेल में डालेंगे, थोड़े दिन में कह रहे हैं, सौरभ भारदवाज को भी जेल में डालेंगे, आती ये इसलिए ये सरकारी स्कूल दिल्ली के रोकना चाते हैं। हमरा कसूर ही है कि हमने दिल्ली के अंदर मोहला क्लिनिक बनाए बनाए इसलिए अच्छे ईलाज का इंतजाम। ये नहीं कर पा रहे, इसलिए ये दिल्ली के अस्पतालों को और मुहला क्लिनिक को और इलाज को रोकना चाहते है, हमारा कसूर ये है कि पहले दिल्ली में 10-10 घंटे बिजली के पावर कट लगते हैं, तो हमने 24 घंटे बिजली कर दी, ये उस बिजली को रोकना चाहते है, हमा मंत्री जी आप ये जेल-जेल का खेल खेल रहे हो कभी एक को जेल में डालते हो कभी मने सिसो दिया को कभी अर्विंद केजरिवाल को कभी संजय सिंग को कल मैं बारा बजे अपने सभी बड़े नेताओं के साथ MLA's MPs सब के साथ 12 बजे BJP हेड़कॉर्टर आ रहा हूं जिस ज आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में डालके आम आदमी पार्टी को क्रश कर लोगे ऐसे आम आदमी पार्टी क्रश नहीं होने वाली आप एक बड़ जाड डालके देख लो आम आदमी पार्टी एक विचार है जो पूरे देश के अंदर लोगों के दिल में चला गया जितने आप आम आदमी पार्टी के नेताओं को डालोगी जेल में, उससे सौ गुना नेताओं इस ये देश पैदा करेगा। कल 12 बजे मैं अपने सब ही नेताओं के साथ बीजेपी हैटकोटर आ रहा हूँ, जिसको आपको जेल में डालना आप देज जेल में डालते।